नमस्कार दोस्तों, ज्ञान चक्षु चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस ऑडियो में हम बात करते हैं स्वप्नदोष के बारे में। वैसे तो दोस्तों ये बीमारी जितनी पुरानी होती है इसको ठीक होने में उतना ही ज़्यादा समय लगता है। वैसे मोटे तौर पर आपको बता दूं स्वप्नदोष क्या होता है। व्यक्ति को स्वप्न में कुछ स्त्री या किसी भी वस्तु के साथ या स्त्री के साथ या संसर्ग करता है या हस्तमैथुन आदि करता है तो उसका स्वप्न में ऐसा करता है तो उसका वास्तव में शरीर से वीर्यपात हो जाता है। इसका नाम स्वप्नदोष है। ये जब ज़्यादा हो जाने लगे तो शरीर की काफ़ी हानि होती है और वीर्य धातु जो है वो नष्ट हो जाता है, शुक्राणुओं की कमी होती है और भी बहुत से दोष हैं इसके। पर मुख्य रूप से मैं आपको बता दूं कि सबसे जो इसका असर है वो मानसिक स्थिति पर सबसे ज़्यादा पड़ता है। तो अभी आपको इसके सामान्य उपचार के विषय में आपको बताता हूँ। ये तो सुनिश्चित है कि औषधियाँ प्रयोग करनी पड़ती हैं। औषधियों के विषय में मैं आपको बाद में किसी अगले वीडियो में बताऊंगा। औषधियों का लंबा प्रोसेस होता है, समय लेती हैं वो। पर करंट में आपको क्या करना चाहिए, तुरंत किसी भी स्वप्नदोष के रोगी को क्या करना चाहिए उसके विषय में आपको बताता हूँ। व्यक्ति को सबसे पहले तो परहेज़ करना चाहिए, चटपटी तली हुई चीज़ें और जो वातकारक चीज़ें हों वो नहीं खानी चाहिए। गर्म चीज़ें, मसालेदार चीज़ें, मीट मांस, शराब, तंबाकू, ये सब चीज़ें, चाय वगैरह, ये सब चीज़ें तुरंत छोड़ देनी चाहिए। वो कहते हैं परहेज़ दवा से ज़्यादा काम करता है। दूसरी बात ये है कि व्यक्ति को अपनी दिनचर्या में सुधार लाना चाहिए। जब जहाँ तक हो सके नौ बजे या दस बजे अंतिम है, उससे पहले सो जाए और सवेरे तीन बजे अलार्म लगा दे। दस से लेकर के दस बजे सोता है तो चार बजे तक, और तीन बजे सो नहीं नौ बजे सोता है तो तीन बजे तक नींद पूरी हो जाती है, जो आवश्यक है। और कभी भी स्वप्नदोष की जो समस्या होती है वो सबसे ज़्यादा इसके बाद ही होती है। आप जब उठ जाएं तीन बजे या चार बजे, उसके बाद दोबारा सोए ही नहीं, बिल्कुल नहीं सोएं, और दिन में भूल कर भी ना सोएं, इस बात का भी आप ध्यान रखें। ये दो बातें नोट करने लायक हुई। उसके बाद क्या है कि जब आप सोते हैं तो स्वप्नदोष की सर्वाधिक देखने में बात यह आती है कि या तो मुँह सोते हैं तब स्वप्नदोष होता है, या बिल्कुल सीधे सोते हैं तब स्वप्नदोष होता है। कभी भी करवट लेट लेटे लेटे व्यक्ति को स्वप्नदोष नहीं होता। तो इसके लिए आपको बाईं करवट लेटने का अभ्यास डालना चाहिए रात को। बाईं करवट लेटने के यदि आपकी आदत है कि भाई बाईं करवट आप लेट जाएंगे आराम से और आपकी करवटें नहीं बदलती हैं नींद में, तो सही है। नहीं तो आप एक काम कर लीजिए कि एक मोटा सा रस्सा बनवा लीजिए, जो बेल्ट होती है उससे थोड़ा ऊपर मोटी सी उसको दो गांठ लगा लीजिए पेट पर बांध करके, एक सामने की तरफ और एक कमर की तरफ। अब आप बाएं करवट ले लीजिए, लेट जाइए दो गांठ लगा करके। ये एक तरह से मेखला तागड़ी बोलते हैं हरियाणा में, बहुत धागों की बनती थी, लेकिन उसकी परंपरा से पहले ऐसा ही हुआ करता, मूंज की मेखला बंधा करती, जो इस प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए ही हुआ करती। तो व्यक्ति जब पेट के आगे भी मोटी गांठ लगा ले रस्सी पर और कमर पर भी मोटी गांठ लगा ले रस्सी पर, तो चाहकर भी करवट नहीं बदल सकता। सीधा लेटेगा तो चुभेगी गांठ पेट में, कमर में, मुदा लेटेगा तो पेट में चुभेगी, करवट बदलेगा तो तो भी कमर टिकेगी या पेट टिकेगा, दोनों में से। तो आदमी बाएं करवट लेटेगा तो बाएं ही करवट रहेगा। ये दो स्थितियां मैंने आपको ऐसी बताई हैं कि इनसे स्वप्न दोष की समस्या पचास से ज़्यादा साठ सत्तर प्रतिशत तक कम हो जाती है। किसी को नया रोग है तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को आजमाइए, हमारा ये अनुभव है, मैंने कई लोगों को प्रैक्टिस इस चीज़ की करवाई है। बाद में आदत पड़ जाए तब आप रस्सा का प्रयोग करना छोड़ दें। शुरू में परिस्थितियाँ जो हैं दुखी करती हैं, नींद नहीं आती या जो भी है, चुभता है रस्सी तो कपड़े के ऊपर से बांध लें। पर ये काम आप करके देखें, बहुत ज़्यादा अनुभव का है। इसके बाद जो औषधियाँ क्या क्या लगेंगी स्वप्न दोष को ठीक करने में, अमूमन तो ज़्यादातर वही औषधियाँ प्रयोग होती हैं जो शीघ्र पतन में प्रयोग होती हैं, पर फिर भी इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा औषधियों के लिए। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जानकारी मैं आपसे प्रार्थना करूंगा कि अपने जितने मित्र हैं उन सबको शेयर कर दीजिए। और जो चैनल सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का बेल आइकन होता है उसको क्लिक कर लीजिए, ताकि महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो ऑडियो जो आपको प्राप्त हो सके और आप खुद भी उसका प्रयोग करें, औरों को भी हित पहुँचाएँ। आपके काम के नहीं है तो औरों को प्रेषित कर दें। ऐसा नहीं है कि यदि आपके काम के नहीं है तो उसको छोड़ दें। महत्वपूर्ण वीडियो यदि आपको लगती है तो आप उसको आगे प्रेषित ज़रूर करें। धन्यवाद। ओम।